चठा आध्याई योग जोतिस द्वारा चिकिच्चा सन्या सास्रम की अवस्था पार कर जुकने पर परामारा आध्य गुरुदेव के आदिश से बोलाना चिकिच्च्या वेवसाई करने के लिए उद्धित हुए वे अलोकिक प्रतिबा संपन नव्युवक थे बंगला भाषा में प्रकाश जितने भी चिकिच्चा सास्तर ग्रंध थे अल्प समय के भीतर ही उन्होंने अच्छी तरह से पढ़ डाले और चिकिच्चा का उत्तम ज्यान प्राप्त करा कठोर साधना करके जिनोंने समस्त दुरलप सिद्धिय आस्त गत कर ली थी मनोबृद्यों के उदई अस्त तथा हेतू जिनोंने समपूर्णा रूप से जहान कर अपने वश में कर लिया था उनके लिए नए शास्तर का अधियन कर उस्प के मर्म को शीगर से शीगर ग्रहन कर लेना कोई आश्चरी की बात न थी गुरुदेव के अनुग्र से अपनी प्रदेपा के विकास से यतोचित पूर्शात के प्रभाव से चिकित्सा विज्ञान उन्होंने सहज में बलिबाती सीख लिया वर्दमान जिले के अंदर गुश्करा नाम का एक ग्राम है ग्राम कोई बहुत बड़ा नहीं है इस्ट इंडिया रेल्वे की रूप लाइन इस गाउं से होकर जाती है लाइन के ठीक उपर गुश्करा नाम का रेल्वे स्टेशन भी है इस ग्राम में चोगंदार वंश एक संबुच साली एवं प्रसित चमिनदार रहते है इस परिवार के हरिश्चंद्र जोगंदार महाशाई कितने प्रतेपशाली पुरुष है इस बात को उस समय के आसपास के लोग सब जानते थे पोलानाथ चिकित्सा विवसाई के लिए गुश्कुरा गाउं में पहुचे और उक्त चोगंदार महाशाई के जमिनदारी वाले दफ्तर में अपने रहवने की विवस्ता की चोगंदार परिवार और बंडूल चतोपादिये वंस में परस पर बहुत पहले से ही गना परीचय था पोलानाथ तिर्क काल तक इस ग्राम में ठहरे वहाँ पर लोगों के समक्ष रहते हुए भी अत्यन प्रच्छन भाव से निष्ठा, नियम, सदाचार, सयम का पालन करते रहे एवं ब्रावन भाव पूरी रक्षा करते हुए तपस्वी का जीवन बिताते रहे उनको कोई सहज में ही समझ नहीं पाता था सहसा जिस किसी के पकड में नहीं आते थे उनको हमेशा अपने आपको छिपाए रखना पसंद था तथि आपी जिस प्रकार कमल में मदुसंचे होने पर मदुकर को नहीं बुलाना पड़ता था वह अपने आप ही पहुँचता है और गुंजन दोनी से मानो कमल का गुंगान करता हुआ उसे चारो और प्रमण करने लगता है इसी प्रकार सहस्तर पगार से अपने को छिपानी की चेश्टा करने पर भी बुलानात की किर्थी मदुगन चारो और फैलने लगी और जंता उनकी और आकरशित होकर दोडने लगी दूर दूर से असंख्या लोग उनके दर्शन करने तथा उनकी गुरुपा प्राप्त करने उनके पास आकर उनको गहरने लगे उनकी अलोकिक सिद्यों के चमत कारवारता देश विदोशों में प्रशन सा वेक से फेलने लगी वे जिकित्सा कारिया करते थे इसलिए उन्हें गुष्करा में लोग डॉक्टर बाबु के नाम से बिख्याद हुए यदि अपी वे बश्चात प्रणाली से ओशद उपचार करते थे तद्यापी उनकी अपनी कुछ विशेश्टा थी सर्वप्रतम वे योग जोतिश के द्वारा रूग का आदी से अंत तक सारा हल जान लेते थे यदि वे जान लेते थे कि रोगी असाध्य है अर्थात, मृत्यू अवश्य संभवी है तो उस रोगी की जिकित्सा का भार स्वयम ग्रहन ही नहीं करते थे वह रोगी निश्यत ही समझ जाता था कि अब उस रोग से कोई दूर नहीं कर सकता यही कारण है कि उनको अपने हाथ में पड़े हुए किसी भी रोग की मृत्यू नहीं होती थी कुछ दिन तक इसी प्रकार जिकित्सा करने में उनकी गीरती इतनी दूर तक फैल गई कि बहुत दूर देशों से नाना प्रकार के रोगी उनके पास निरंतर आकर इकट्य होने लगे इससे इनकी आर्थिक आय भी कोई कम नहीं होती थी वी दिन दरिद्र के लिए सच्चे दयामान बंदो थे निर्दन रोगियों को वे स्वयम उनके घर जाकर देखाते थे उनसे कोई भेट नहीं लेते थे आवश्यक्ता के अनुसार कहीं कहीं वे स्वयम अपने हाथों से रोगी की शुरुशा करते थे और खुशी के साथ अपनी तरफ से नीजखर से रोगी के ओश्यत उपचार एवं पत्य का प्रबंद कर दिया करते थे योग जोतिस और देव जोतिस में उन्होंने असाधरन योग्यता प्राप्त की थी योग जोतिस के त्वारा जन्मकुंडली बनाना तथा पविश्य बताना इस कार्य में उन्होंने प्रतिमास बहुत कुछ अर्थो उपचन किया था प्रचलित जोतिस की अपेक्षा योग जोतिस बहुत ही विलक्षन विद्या है प्रचलित जोतिस गणना अनेक कारणों से ब्रांती रहित नहीं हो पाती सुक्षम गणना भी अब नहीं सी हो गई है किन्तु योग जोतिस को सरूप ऐसा नहीं है जिससे बूल होने की संभावना नहीं है योग जोतिस में यथेष्ट रूप से इतना सुक्समस गणित किया जा सकता है कि जिससे साधरनत्या कोई कलपना नहीं किया ज़ता सकता योग क्रिया में विशिष्ट लाब उतकर्ष होने पर साधक को अनेका अनेक तत्वों का सहच स्वभाविक साक्षातकार होने लगता है मन की विशिप्ता निवरुत हो जाती है और कलपना का कोला हल कही शांत हो जाता है ऐसी दशा में ग्नेवस्तु का स्वरूप प्रग्नाद्रिष्टी के सामने बिलकुल स्पस्ट प्रगट हो जाता है कोई आवरण नहीं रहता है इस सवस्था में मनुस्य स्पस्ट ही प्रगट हो जाता है और कोई आवरण नहीं रहता मनुश्य के भी तरत ग्रह का प्रुथक प्रुथक रूप से उनकी क्रियास पस्ट भाव से जानी जिस जा सकती है यह तो मोटी सी बात है कि योग राजिय में जिसे उन्नती प्राप्थ होगी उसे योग के अंगरूप विज्ञान में उतकर्ष लाब होने का सुगम होगा विलक्षन होती है किसी मनुश्य को देखने मात्र यहां तक की बिना देखे भी उसके जन्म का मुरन तुरन जान जाना जन्म समय के समस्त ग्रहों की स्तिती का ठीक ठीक संधान पाजाना उस व्यक्ति के भूत भविश्य और सुक्ष्म बेरे के साथ निरूपन कर सकना योग जोतिस का अदबुत कारिय है योगी गण भूमिष्ठ होने के समय जन्म के मूरत नहीं मानते बल्कि गर्पादान के समय को जन्म बेलास वीकार करके चलते है कारण जिस शन पित्रु वरिय और मात्रु रज का परस पर सयोग होकर प्राकृतिक विज्ञान से सन्नी कर्श गटित नियम अनुसार बिंदु की उत्पति होती है वही बिंदु माता के गर्प के अंदर क्रमश परिपुष्ट मात्र लाब करता है यथे इस्ट परिपुष्ट तथा घनीबूत होने पर वहा कर्प से निकल कर बाहिय जगत में आता है इस योगिक बिंदु को सास्त्र को बीज कहा गया है वरुष आदी का बीज जिस पद्धती से भूमी के शेत्र में उपजित होता है किसी की तरह प्रतिवेंतक न होने पर क्रमशा अंकुरित होकर यथा बूमी का समय आवरण भेद बाहर प्रकाशित की दिशा में उपर होड़ता है ठीक उसी प्रकार की प्राणा ली के माता के घर्ब में देह बीज का क्रमविकास समपादित होता है और समय होने पर बाहर प्रकाशित होता है यूगी गण किसी देख के वो देखने मातर ही उसके बीज का स्वरुप्रत्यक पाऊशे जान लेते है बीज को पहचान लेने पर उसके पारी पार्शिक समुशक्ति समुख का परिग्णान हो जाता है और उससे भविश्य में होने वाली सारी जानकरी उने मिल जाती है प्राणी शास्तर के जहने वाले जैसे वन्स परमपरा और परिस्तिती जोकी हरिडिट्री एन इन्वामेंट्स के द्वारा प्राणी दे तथा चित का विकास समझनी की चेश्ठा करते है निदान वेता चिकित्सा गण जिस प्रकार सन्नी कृष्ट तथा विप्रकृष्ट कारणों द्वारा अर्थाच प्री डिस्पोजिंग और एक्साइटिंग कोर्स के आलिचना द्वारा रोग के स्वरूप का निरणे करने की चेश्ठा करते हैं नियानिक गण जिस प्रकार उपादान कारण तथा निमित कारण आदीव गरह विचार करके कार्य उत्पति की दर्शनीक उत्पति का संधान लगाते हैं उसी प्रकार योगी गण भी देही बीच पर अभिव्यक्त जगती यावतिय क्रियाशिल सक्तियों के प्रभाव से विशलेशन करते हुए उसी बीच का क्रम विकास जान पाते हैं। उस समय की घटना का उलेक यहाँ पर करना अब प्रासांगिक नहां होगा। उपेंदर बाबु ने स्वयम वर्णान किया था कि वह एक दिन वर्धमान से लोटते समय। वो तथा उनके करमचारी बाबा के श्रीचरणों के दर्शन करने के उद्धश्य से गुसकरा के उस चमि यह करकर पास में बुलाया, मैं समिप गया, बाती बात में मैंने कहा आप तो खुब बली बाती जोतिश जानते हैं, मैं अपनी जन्म कुंडली ले आऊँ, आप दिखाईएगा। वे बोले वत्स, कुंडली लाने की आवशक्तिया नहीं है, तुमारी जन्म कुंडली मेरे पास है, तुम मेरे बहुत दिनों से परिचित हो, उन्होंने मेरी नोटबुक लेकर उसमें मेरे जन्म दिन, तिथी, नक्षत्र, तारिक, समेत, ग्रह के स्थान ठीक ठीक अंकित करके हाथो हाथ कुंडली तयार कर दी, देखकर मुझे आश्चरी हुआ, यह क्या अद्बु पूत वियापार, मेरी जन्म कुंडली इन्होंने कहां से पाई, इस जीवन में तो इससे पहले, इनसे मुझे कभी भेट हुई नहीं थी, तब मेरे संबंद में ये सब बाते इनने कैसे मालूम है, मैंने उनसे पूछा तब वे हसकर बोले, अजी इसके चिंता क्यों करते हो सब कुछ हो सकता है, लो तुम जलपान करो, यो कहकर नाना प्रकार की मिठाया, आम, लीची, अदिफल देकर अपने हाथों से हमें खिलाया, श्रीयूत यो, रुहिनी कुमार चेल महाशाय का जब पूच्यपद बाबा के साथ सरोप्रतम परिचे हुआ था, तब उसके संब दिनों से मेरे प्राण की उत्पत आकांग्षा थी कि मैं एक प्रक्रुत बार ब्रामन के चरणों में आश्रन ग्रह करू, सादू सन्यासी के प्रती मेरे मन में वैसा आकर्शन नहीं था, मेरी धारना थी जो कोई कठिन समय पर संध्या करता हो, जो सम्मई हो, जो आश्रन व बाबा की अद्बुत शमता की बात सुनने में आई, मनिपद्र बाबु ने बाबा के संबन में बताया था कि बोले नात बाबु एक ऐसे चमुतकारी पुरुश है कि वे एक समय में उनके साथ बैट कर ताश खिलते थे और उदर चंडी मंडप में पुजारी ग्रहन के साथ बात्चित करते हुए भी पाये जाते थे, इसी प्रकार की और भी आश्चेर जनक घटना के संबन में उन्होंने मुझसे बतलाई थी जब मैंने सुना, साथी साथ मेरे मन को कुछ ऐसे भाव उत्पन हुए कि मैंने मनी पत्र बाबु से बाबा का पता ठिकाना पूछ कर गुश्करा के लिए एक जवाबी तार तुरंद भेज दिया तार में मैंने लिखा था कि मेरी इच्छा है मैं आकर श्री चरणों का दर्शिन करूँ क्या मैं अभी आ सकता हूँ कुरुपिया मुझे सूचित करिये यथा सवय जवाब आया कि not now अभी नहीं इसी प्रकार का निराशा जनक उत्तर पाने पर मैं हतो उत्सा नहीं हुआ मेरे प्राण उतर ही खीचने लगे मैं तच्छन गुश्करा के लिए चल पड़ा वहाँ पोचकर मैं बाहर बैठा रहा क्योंकि बाबा उस समय करके पीतर क्रिया में लगे हुए थे वे थोड़ी देर में बाहर आ गये उनके शरीर में चाराओ और से पद्मगंद फेल रही थी घर के भीतर से भी विजित्र सुन्दर सुगंद निकल रही थी दोनों आखो रक्तवर्ण शोभा दे रही थी अपूर्व जोतिर में मूर्ती थी दर्शन करते हुए मैं एक और बैठ गया देखकर बाबा ने मुझसे कहा कहो कब आये मैंने कहा अभी ही आया हूँ आपने अभी आने को मना किया था किन्तु मुझसे बिना आये नहीं रह गया यह करकर मैंने हैंड बैक के बीतर हाथ डाला और चाहा कि मेरी अपनी जन्मगुंडली तथा मेरी स्तरी की जन्मगुंडली बाहर निकालू बाबा ने तुरंट पुछा यह क्या मैंने बता दिया बाबा उस समय घर के बीतर चले गए और हाथ में एक वही लिये हुए बाहर आये मैंने देखा कि उस वही के अंदर एक पुरुथक कागज पर मेरा तथा मेरी स्तरी प्रभावती दासी का नाम जन्मकाल एवं फलाफल आदी सब कुछ लिखा हुआ है मैं आस्चेरे चकित हो गया मैंने कहा आप मेरे नाम किस प्रकार जान सकते है मेरी स्तरी का नाम भी कैसे मालुम हुआ मैं यहाँ पर आऊंगा यहाँ आपने कैसे जाना आने के संबद में तो मेरा कोई निष्चेज नहीं था यहाँ तक की तार करने के समय भी पक्का नहीं था कि मैं यहां पहुची जाओंगा आप अपने जन्मशक प्रपूती किस भाती निकाले तब बाबा बोले तुम्हें इस समय पर आने को मन किया था किन्तु जब देखा कि मना करने पर भी तुम यहां चल पड़ोगे तब मैंने बैठे बैठे तुम्हारी जन्मकुंडली नि यतिकरम देखा जब बोले कि नुतन गरणा ही ठीक है मेरी पुराने कुंडली में प्रादर्शिक लगने तो ठीक ही है मैं अवतार कल्प महापुरुष होता बाबा बोले देखो यहां तुम्हारी पुर्वलिखित कुंडली में प्रदशित समय तुमारा सच्मुत जन्म गया होता, तुम इस प्रकार मेरे पास नहीं आये होते, इस प्रकार मनुश्य का जन्म संभव नहीं हुआ, करता वह एक असाधर्णे शन है। इजलक्षन, अच्यूक, अथा की, बाबा स्वरोदय विद्या है। स्वरोदय शास्तर की जो अतिन सूक्ष्म और रहस्य तत्तों की चर्चा बीच बीच में उनके मुख से हमने सुनी है। प्रतिमास नियमित रूप से वे विपुल धनो पजर करने लगे। किन्तु वे आजन में त्यागी जो ग्रोस्ती में रते हुए भी अतह। सन्यासी दूरलब ब्रह्मपजन की उज्वल द्रिष्टी के सम्मान त्रून से भी अधिक तुच प्रतित होता था। उनके लिए जो दन संचे कर रखना कैसे संभू था। एक तरफ वे अर्थ जुडा थे थे तो दूसरी तरफ यचेस्त खर्च भी हो जाता था। अतिति सत्कार साधू सन्यासी को आमंत्रन दिन और विपत ग्रश्ट परिवार को सहायता दान इत्यादी नाना प्रकार से पानी के प्रवाज निरंतर पैसा खर्च होता था। आई और व्यायक दोनों को वे समान द्रिष्टी से देखते थे। इस प्रकार निस्प्रू अकिंचन सन्यासी के स्रिदिष्ट वे हमेशा रहते हुए भी ग्रुत्यागी के समान वे कशाय वस्त्रव परिधान न करते हुए स्थीर वीरिय सन्यासी की नाई जीवन व्यापन करते थे। गुष्करा में निवास करते थे तभी वे विवा कर लेने को बात्य हुए थे। उनकी स्वर्गे माता की वंस रक्षा के निमित उनको विवा करने के लिए जिद पकड़ी थी। नतमस्तक होकर मान चलने आये थे अतह, माता की आगना होती है, वे गुरुदेव के पास पहुचते हैं और समस्त वृत्तान तथा अपने अभीप्राई नम्रता पुर्वक्चरणों में निवेदन कर लिया। का प्रभाव नश्ट हो गया। वे अनेक बार गुरुदेव के श्रीचरणों में पढ़कर रोए, किन्तु गुरुदेव ने आदेश को नहीं बदला। उनके बहुत दिनों तक रोने पर उनोंने कहा, हरिपद तुमारा यहा जन्म तो निश्वल हो गया। ये तदा पी त सदा सर्वमंगल में गुरु के वाक्य कर्म, चिंता, जो कुछ पी शिश्य के कल्यान के लिए ही होते हैं। इस बात को शिश्य प्रतम भले ही ना समझ सके, किन्तु आगे चल कर वे इसको अविश्य जहान जाता है। एक बार निच संदे निवारनात पोलनात ने शी दिन और बढ़ता जाएगा। गुरुदेव की इस प्रकार स्नेमी आश्वासन व्यचनों को सुनकर पुलेनात निर्भई होकर विवा करने के लिए अग्रसर हुए। कुछ समय के पस्चात वर्दमान जिले में वे ठीक शुब मुरत पर उनका पानिक रहक कारिय संपन गुरुदेव के आदिस से सन्यासी को आज ग्रोहस्त बनना पड़ा। उनकी माताजी की चिरोषोचित हदय कांग्शा आज उन्होंने द्वारा पूरी की। बाहर के ग्रोहस्त होते हुए भी वह इसी प्रकार सन्यासी रहे जैसे वो पहले थे। जो कोई अपने अंतकरण क के बीतर सच्मक सन्यासी एवं सर्वत्यागी है उनके लिए ग्रोहस्त धर्मका पालंतों केवल रंगमंच का अभिने मात्र है। देवगण के कारिय संपादन के हेतु उन सबके अनोरोद से सिव भगवान ने जिस प्रकार विवास्विकार किया था। आज स्वरगा देप गरियासी गर्भधारनी नीच पूजनी या जन्नी के आदेश के कारण एवं स्री गुरुदेव के किसी अचिंत्य महान उद्देश को सिद्ध करने के लिए उन ब्याल ब्रह्मचारी त्यागी युवक ने पुनह संसार आस्रम के लिए पीतर को अपने डाला। गुरुस्त करने के लिए करुणा भरे रदय से आज जीवक ने गुरु प्रदत विशुद्धानंद नाम तथा तेर्थ स्वामी उपादी गरान करते हुए संसार शेत्र में प्रवेश किया। मंगल मै के प्रत्यक विधान से मंगल ही परा होता है। गुरु के इस विधान में भी त्र